नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Helpline यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आप भी चाहे किसी भी भर्ती में आवेदन करके एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं, यानी कि आपका सपना केवल और केवल सरकारी नौकरी लेने का है और आप चाहे किसी भी भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर रेलवे विभाग भर्ती 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है, जिसमें दोस्तों आपकी न तो कोई परीक्षा होगी न ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। दोस्तों, यहाँ पर आपका सीधा सिलेक्शन किया जाएगा, इसलिए आपको क्या ध्यान रखना है कि आपको आवेदन पत्र है जो इसका सावधानी से भरना होगा। इसमें दोस्तों आपको एक ही बार आवेदन करने का मौका मिलेगा, यहाँ पर दोबारा भी करेक्शन भी आप इसमें नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको ध्यानपूर्वक आवेदन करना होगा। तो दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में यहाँ पर इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की मदद से सारी जानकारी है जो बताने वाला हूँ, जिसमें आपको कैसे आवेदन करना है, साथ ही में दोस्तों आवेदन करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, डॉक्यूमेंट के अलावा किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है, ये सारी जानकारी है जो मैं आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की मदद से देने वाला हूँ। दोस्तों, आवेदन करने के बाद में आपकी सैलरी कितनी रहेगी, आपको यहाँ पर कहाँ से आवेदन करने को मिलेगा, ये जानकारी है जो मैं आपको बताऊँगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ, आप ऑल इंडिया में कहीं पर भी रहते हैं, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं, आप किसी भी शहर में रहते हैं या फिर आप किसी भी गांव में रहते हैं, तो आप है जो इस भर्ती के तहत आसानी से आवेदन करके एक सरकारी नौकरी ले सकते हैं। चाहे आप हरियाणा, पंजाब, गुजरात, यूपी, बिहार, कर्नाटक, राजस्थान, दिल्ली, मुंबई, आप किसी भी शहर में रहते हैं तो यहाँ पर आप है जो यहाँ पर आसानी से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपकी जो यहाँ पर योग्यता क्या होनी चाहिए, तो योग्यता है जो 8वीं पास है, अनपढ़ है, 5वीं पास है, 10वीं पास है, 12वीं पास भी है, तो भी यहाँ पर आप है जो आसानी से आवेदन कर सकते हैं। सैलरी की मैं बात करूं तो दोस्तों यहाँ पर सैलरी आपको हर महीने सैलरी मिलेगी। दोस्तों यहाँ पर बावन हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, जो दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा है। यानी कि आपको कहीं पर भी ना तो जाने की ज़रूरत है, केवल और केवल यहाँ पर रेलवे डिपार्टमेंट में आपको नौकरी करनी है, जो यहाँ पर बावन हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। जैसे जैसे आपका पद का प्रमोशन किया जाएगा उस अनुसार आपकी सैलरी भी बढ़ती रहेगी। तो आपको इसमें कैसे आवेदन करना है, क्या क्या जानकारी आपको जान के आवेदन करना है, और आवेदन करने के लिए दोस्तों आपको एक ही बार मौका मिला मिलता है। मैं आपको दोबारा इसलिए बता रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज न हो, आपकी गलती एक गलती की वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट न हो। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, आप है जो आवेदन कर देते हैं जहां पर आप कई बातों का ध्यान नहीं रखते हुए आवेदन करते हैं, जिसकी वजह से आपका फॉर्म वो रिजेक्ट हो जाता है और आपको नौकरी है जो नहीं मिल पाती है। तो इस वजह से मैं आपको पूरा फॉर्म भर के बताऊँगा क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो आइए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जहाँ पर जानते हैं पूरी जानकारी।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं रेलवे विभाग भर्ती 2023 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जहां पर मैं आपको बता दूं रेलवे विभाग में चौरासी हज़ार सात सौ पदों पर यह बिना परीक्षा भर्ती होने वाली है। यानी कि सबसे पहले आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि आपकी इसमें कोई भी परीक्षा नहीं होगी।
दोस्तों कई बार ऐसी जो भर्तियां हैं जो बहुत निकलती है, उनमें हर जगह भर्ती, भर्तियों में परीक्षा एग्जाम होता है। इसमें न तो कोई आपका एग्जाम होगा न ही कोई इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों आपको कैसे आवेदन करना है और कैसे आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर जमा करवाने होंगे, आपको कैसे लॉगिन करना है, कैसे आपको फॉर्म डाउनलोड करना है और यहाँ पर आपको कैसे फॉर्म भरना है, ये सारी जानकारी इसमें आपको बताऊँगा। तो आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और बीच में ही आप आवेदन कर देते हैं तो आपका आवेदन पत्र है आप पूरी जानकारी समझ नहीं पाते हैं। उससे पहले अगर आप आवेदन करेंगे तो आपका आवेदन पत्र है वो हाथों हाथ ही रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको आवेदन पत्र भर के बताऊंगा, जिससे कि आपका आवेदन पत्र गलत ना हो, आप है जो सरकारी नौकरी है जो आसानी से ले सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर रेलवे विभाग नई भर्ती 2023 में सबसे पहले आपकी बिना परीक्षा सीधे मेरिट के आधार पर भर्ती होगी, यानी कि आपकी कोई भी एग्जाम कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। तो आपको मैं बता दूं, रेलवे विभाग भर्ती 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन रोजगार समाचार पत्रों में भी प्रकाशित हो चुकी है। कृपया आवेदन करने से पहले रेलवे विभाग की पूरी जानकारी जान लें। दोस्तों मैंने पहले भी आपको बता दिया था कि आप आवेदन करने से पहले इसकी पूरी जानकारी है वो आपको जान लेनी चाहिए। तो मैं आपको एक एक करके पूरी जानकारी समझा देता हूं। पदों के विवरण की मैं बात कर लेता हूं। सबसे पहले सबसे पहले पदों के विवरण, यानी कि कौन कौन से पदों पर ये कितने कितने पद है और कौन कौन से पद है, कौन सी पोस्ट है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कर्मचारी की पोस्ट है, सहायक की पोस्ट है और टिकट कलेक्टर की पोस्ट है। ये तीनों पोस्टों पर यह भर्ती निकलेगी, जिसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कर्मचारी पद के लिए अट्ठाईस हज़ार पद है, सहायक के लिए बत्तीस हज़ार छह सौ पद है और यहाँ पर टिकट कलेक्टर के लिए चौबीस हज़ार पद है, जो मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा पद है। आप चाहे किसी भी राज्य में रहते हैं तो इसमें आवेदन कर सकते हैं। और मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि यहाँ पर आवेदन करने की योग्यता आपकी क्या होनी चाहिए। तो आवेदन करने की योग्य योग्यता जो कर्मचारी के लिए अगर आप अनपढ़ है तो आसानी से इसमें आवेदन कर सकते हैं। सहायक के लिए आप आठवीं पास दसवीं पास है तो इसमें इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। टिकट कलेक्टर में आप है जो बारहवीं पास ही आवेदन कर पाएंगे, दूसरे यहाँ पर आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। और ये आवेदन पत्र है वो कैसे भरना है वो मैं आपको बाद में समझा दूंगा। जो दोस्तों आवेदन करने के लिए दस्तावेज की मैं बात करूँ तो सबसे पहले आपके पास में आधार कार्ड और यहाँ पर पैन कार्ड दो होने बहुत ही ज़रूरी है। ये डॉक्यूमेंट आपके पास में नहीं है तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आधार कार्ड और पैन कार्ड बहुत ही ज़रूरी हो गया है। मैं आपको बता दूं, सरकारी बैंक खाता या फिर प्राइवेट बैंक खाता वो भी ज़रूरी है। खाते की पासबुक, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो और अपना खुद का हस्ताक्षर, ये आपको ये सारे डॉक्यूमेंट आपको जमा करवाने होंगे। आइए कैसे जमा करवाने होंगे इसकी भी मैं प्रक्रिया आपको आगे समझा दूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, निम्न पदों पर वेतन, आपको ध्यान ये रखना है कि आपको वेतन कितना मिलेगा। सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो वेतन मिलेगा कौन से पद के लिए मिलेगा, कितना मिलेगा, उसकी बात करूं तो कर्मचारी पद के लिए यहाँ पर बीस हज़ार रुपये आपको वेतन मिल जाएगा। सहायक के लिए आपको पच्चीस हज़ार रुपये वेतन मिलेगा। टिकट कलेक्टर के लिए बत्तीस हज़ार पद, यहाँ पर बत्तीस हज़ार सैलरी मिल जाएगी कलेक्टर पद के लिए। जो दोस्तों आपको अलग अलग जो पोस्ट है उस अनुसार आपको सैलरी मिलती रहेगी।
और मैं आपको बता दूं चयन प्रक्रिया, पदों की चयन प्रक्रिया आपको कैसे की जाएगी, आपका चयन कैसे किया जाएगा कि आपकी परीक्षा तो होगी नहीं तो आपको कैसे चयन किया जाएगा, बिना परीक्षा बिना इंटरव्यू आपका चयन कैसे किया जाएगा। सबसे पहले कर्मचारी पद के लिए बात कर लेते हैं। तो बिना परीक्षा सीधे यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जितना जल्दी आप आवेदन करेंगे उतना जल्दी आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगी। सहायक की मैं बात करूँ तो आठवीं के प्रतिशत के आधार पर, यानी कि अगर आप सहायक में आवेदन करना चाहते हैं तो अगर आप आठवीं पास है तो आठवीं के प्रतिशत के आधार पर, अगर आप दसवीं पास है तो दसवीं के प्रतिशत आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। वहीं पर टिकट कलेक्टर की मैं बात कर लेता हूं तो टिकट कलेक्टर में यहाँ पर बारहवीं के प्रतिशत के आधार पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा कि आपके बारहवीं में कितने प्रतिशत है। तो यहाँ पर आपको बारहवीं, दसवीं और यहाँ पर आठवीं पास है तो आपकी अंक तालिका यहाँ पर जमा करवानी होगी। आपको मैं बता दूं इसकी अंतिम तिथि क्या है, कब से आप आवेदन कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं। आप है जो ऑनलाइन है ऑफलाइन दोनों जगह आवेदन कर सकते हैं। सभी पदों के लिए कल से आवेदन शुरू हो जाएंगे। भारतीय पोस्टल पोस्टल आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर पोस्टल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जहाँ पर आप जाकर है जो आसानी से आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप जाकर फॉर्म डाउनलोड करके आप पूरा भर के पंचायत में जमा करवा देना होगा। उसके बाद में आपको मैं बता दूं फॉर्म भरना कैसे होगा। तो ये फॉर्म है वो दोस्तों आपको कैसे भरना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपका जो जाति प्रमाण पत्र है, आधार कार्ड नंबर है, ये दिनांक है, वो वो आपको जन्म डेट है, माता का नाम, पिता का नाम, आवेदन आवेदन का नाम, आवेदन या फिर विवाहिता है या फिर विवाहिता नहीं है, ये आपको लिख देना है। उसके बाद में आपकी श्रेणी लिख देनी है, कौन सी जाति है वो लिख देनी है। उसके बाद में यहाँ पर आ, आपको स्थायी पता लिख देना है, अपना मकान नंबर ये लिख देना है। उसके बाद में निवासी, यानी कि आपका निवास कौन सी है, कहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र लिख देना है। और यहाँ पर आपकी आयु प्रमाण पत्र यानी कि आपकी आयु सीमा क्या है, वार्षिक आय कितनी है वो लिख देनी है। उसके बाद में जन्म तिथि, Aadhaar card number, PAN card number और यहाँ पर आपकी आयु सीमा की जो माह, डेट, तेरह तारीख ये लिख देनी है। इस तरीके से आपको आवेदन करना है। आवेदन आपको ध्यानपूर्वक करना है, आपको छोटी सी भी गलती नहीं करनी है। अगर आपको कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है तो एक बार आप वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, फिर भी समझ में नहीं आती है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि आप है जो कौन सी जानकारी आपको समझ में नहीं आती है। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर वीडियो को पसंद नहीं आया तो बिल्कुल आपको लाइक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ये वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत, ताकि कोई भी नई भर्ती आएगी तो वो आपके पास में सबसे पहले वीडियो पहुंचेगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।